नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दौलन का तीसरा भाग समझेंगी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझेंगी कि सरल आवरत गती में वेक तथा द्वरन क्या होता है जिसके बाद हम देखेंगे कि सरल आवरत गती के लिए बलकानेयम क्या कहता है तो चली दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि सरलावरत गती में वेग तथा द्वरन क्या होता है दोस्तों जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में एक समान वर्तूल गती के बारे में पढ़ा था मतलग V बराबर है उमेगा एक है किसी समेटी पर वेग V की दिशा वृत के उस बिंदू पर स्पर्श सज्या के अनुदिश होती है जहां काण उस शन पर अस्थित होता है दोस्तों जमीती के अनुसार किसी समेटी पर पक्षे पर काण P- का वेग है VT बराबर रिनात्मक V साइन थीटा जहां पर थीटा बराबर है उमेगा टी जमा फाई के तो दोस्तों इसके अनुसार VT बराबर आएगा रिनात्मक V साइन उमेगा टी जमा फाई मतला रिनात्मक उमेगा ए साइन उमेगा टी जमा फाई दोस्तों यहां पर रिनात्मक चिन ये दर्शाता है कि VT की दिशा X अक्ष की धनात्मक दिशा के विपरेट है चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि सरल आवर्द गती में त्वरण क्या होता है दोस्तों सरल आवर्द गती में त्वरण किसी भी केंद्रा विबोक त्वरण द्वारा दिया जाता है मतलब AC बराबर है V वर्ग दो भाग A की मतलब एसी बराबर है ए उमेगा वर दो के दोस्तों केंद्रा भी मूख त्वरन के दो घटक होते हैं जो की है एसी कौज्या थीटा जो एकस अक्षपर है और एसी साइन थीटा जो की वाई अक्षपर है दोस्तों अगर यहां पर कला शूने नहीं है तो त्वरन जो होगा एकस अक्षपर वो आएगा रिणात्मक एसी कौज्या उमेगा थी जमा फाइ मतलब रिणात्मक ए उमेगा वर्ग दो कौज्या उमेगा थी जमा फाइ इस समीकर्ण को पुनर्विवस्थित करने के बाद हमारे पास जो आएगा वो होगा रिणात्मक उमेगा वर्ग दो एकस टी जो की त्वरन है दोस्तों ये समीकर्ण एक बहुत महत्यपुर्ण पर नाम देता है इसके अनुसार सरनावरत गती में कंड का त्वरन इसके विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है दोस्तों यदि हम फाइ को बराबर रखे शून्य के तो XT, VT और AT के व्यंजग को हम इस परकार से लिख सकते हैं मतलब XT बराबर है A कौज़ा उमेगा टी VT बराबर है उमेगा A साइन उमेगा टी और AT बराबर है उमेगा वर्ग दो A कौज़ा उमेगा टी दोस्तों इस ग्राफ में आप देख सकते हैं कि सरल आवरत गती में किसी कंड का विस्थापन वे तधा त्वरण का आवरत काल टी समान होता है लेकिन उनकी कलाओं में भिन्ता होती है इसमें सभी राशियां समय के साथ जयाविकरिय विच्रण करती है केवल उनकी उचीष्ट में अंतर होता है तधा उनके आलेखों में कलाओं की भिन्ता होती है मतला X रिनात्मक A तधा A की मध्य विच्रण करता है VT रिनात्मक उमेगा A तधा उमेगा A के मध्य में विच्रण करता है तथा AT रिनाथमक 252A तथा 252A के मध्या विच्रन करता है विस्थापन आलेग की सापेक्षवेक आलेग की कला में पाएख भाग 2 का अंतर है तथा त्वरण आलेग की कला में पाएख अंतर है चलिए दोस्तों अब आगी बढ़ते हैं और देखते हैं कि सरलावरत गती के लिए बल का नयम क्या कहता है चलिए इसे एक उधारन से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों मान लीजिये कि ये कोई एक गुटका है जो की कमाने से सलांकन है और इसका एक सिरा दिवार से लगा हुआ है दोस्तों मान लीजिये कि ए यहाँ पर आया है और एक्स विस्थापन है तो जैसा कि हम जानते हैं कि एफ्टि बराबर होता है रिणात्मा के एक्स टी के दोस्तों, जैसा कि हमने पहले अपनी पिछली वीडियो में पढ़ा है कि XT बराबर है A कौज्या उमेगा टेके और हम ये भी जानते हैं कि त्वरण बराबर होता है रिनात्मक A उमेगा वर्ग 2 कौज्या उमेगा टेके तो इसके अनुसार हमारे पास त्वरण है रिनात्मक उमेगा वर्ग 2 X के दोस्तों, न्यूटन की गती के दूसरे नियम तथा आवरत कती करते हुए किसी कण के लिए त्वरण के व्यंजग का पर्योग कुछ इस परकार से दिया जाता है जो की है F3 बराबर M A के जहां पर M भार है तथा A त्वरण है तो दोस्तों, समीकरन एक तथा तीन के अनुसार हमारे पास K आएगा K बराबर M उमेगा वर्ग 2 मतलग उमेगा बराबर है घनमूर K भाग M के दोस्तों, त्वरण की तरह बल हमेशा माध्यम स्थिती की और निद्रिश रहता है दोस्तों, जैसा कि आप समीकरन एक एनुसार देख सकते हैं कि बल XT के समानुपाती है दोस्तों, जब बल X के समानुपाती होता है तो इसे रेखिक आवरिती दौलक कहते हैं बलकि दोस्तों, जब F XT के समानुपाती नहीं होता है तो इसे हम आरेखिक दौलक कहते हैं तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने सरल आवरत गती में वेग तथा त्वरण क्या होते हैं उसके बारे में पढ़ा जिसके बाद हमने सरल आवरत गती में बलकानियम क्या होता है वो पढ़ा अगली वीडियो में हम सरन आवरत गती में उर्जा के बारे में पढ़ेंगे और यह भी देखेंगे कि सरन आवरत गती निश्पादित करने के लिए कुछ निकाए कौन-कौन से होते हैं दोस्तों मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो समझाया होगा तब तक आप अपनी पार्टे पुस्तक से इन सारे विश्व को दोराने की कोशिश कीजेगा धन्यवाद